इस वक्त हम मौझूद है हरियाना के मेहंदरेकट के कनीना के उसी इलाके में जहां सुबह एक बड़ा दर्दनाक स्कूल बद हाथसा हुआ जिसमें छे बच्चों की दर्दनाक मोत हो गई दरعसल इस रास्ते से स्कूल बस जो हो सुबह आ रही थी और उसके बाद यह जो पीछे आप मोर देख रहे हैं इसी मोर के उपर एक तरह से जो स्कूल बस है उसका नियंतरन जो है वो नही रहा हर उसके बाद यह बड़ा हाथसा हुआ जिसमें की बस पलट गई और उस वक्त बस में करीब 40 से ज्यादा जो छात्र हैं वो मुझूद थे और वो सभी इस आद्से का सिकार हो गए और मौके पर ही जो पाँच बच्चे हैं उनकी मौत होगी जबकि इलाज के दोरान एक और छात्र ने दम तोड़ दिया इसके अलवा काफी सारे जो छात्र हैं वो गायल है जिनका अलग अलग अस्पताल में इलाज चल रहा है करीब 12 छात्र ऐसे हैं जिनका रेवाडी के निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है बाकि जो छात्र है उनका मेंद्रगड के निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है इ उसी बस के है और जो बस इस हाथसे का शिकार हुई जो सरक के उपर आप इस निशान देख रहे हैं ये खून के निशान है जो चात्र उस बस के अंदर मौजूद थे जब गाहिल हुए इस हाथसे के बाद और ये पूरी तरह से जो चीजे बिखरी पड़ी है ये उस बस की नि पर मौजूद भी है जो कि उस वक्त यहां रहे होंगे उनसे बाचित करने की कोशिश करते हैं आप बताए ये क्या हाथसा किस तरह से हुआ था ये सुबह करीब साड़े आठ मुझे का टाइम था दनुन्दा की साइड से बस आ रही थी और इस पेड में टकराई जो मुझे जानकारी मिली और वो तकरा के पल्ट गई बस पल्टने के बाद प्रोस में यूरो स्कूल है इसका पूरा स्टा बच्चे आक करके अपनी बसों में बसों में शिफ्ट करके उनको होस्पिटल पुछाएगा क्या जो ड्राइवर है वो शरापके निसे में था या फिर क्या लोग बता रहे हैं लोग बता रहे हैं आप यहां थे क्या कुछ देखा आपने बिल्कुल लाइव थे यहां पर बस की सपीड होगी कम से कंभी 120 और बस का कंट्रोल बिगड़ चुका था वहीं से बस ऐसे ऐसे आई उसने यहां मारी सिद्ध है इस पेड़ से पिछे की बस बिल्कुल सेफ थी जैसे टकराई बस यहां पर पलटी मार गी बस के निच्चे चैरपाच और दा स्पोर्ट बच्चे खतम हो गए थी यहां पर आवाज उज लगाने पर ये यूरो के स्टाफ आ गया यह एपड़ गोदाम से बंदे आ गए थे तो वो बस उठाई हमने और इलाज चल रहा है आलांकि उसके इस हाथसे के बाद शिक्षामंत्री खुद जो है कई चातरों से मिल चुकी है अस्पताल का दोरा भी कर चुकी है लेकिन बड़ी बात यह है कि आज छुट्टी का दिन था बावजूद इसके स्कूल खुली वी थी तो ऐसे में क्या सिर्फ अकेले ड्राइवर को दोसी माना जाए या फिर स्कूल परबंद के उपर भी कोई कारवाई की जाएगी क्योंकि छुट्टी के बावजूद भी इस सकूल को खोला गया था धर्यम्वी शर्मा न्यूज 18 कानीना मेहंदरगड झाल